हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे AS coaching center में। अगर आपका सब्जेक्ट Home Science है और आप Home Science सब्जेक्ट से किसी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे जितने भी video सारे ही आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे, चाहे वो प्रैक्टिस सेट हो, क्लासेज हो या फिर क्विक रिवीजन। और आज की जो video है एक quality video मैं सोची आप सबके लिए डालूँ। quality video डालने में बहुत ही ज़्यादा एफर्ट लगाने पड़ते हैं, तो video achhi lage तो Like Share Subscribe ज़रूर करें, क्योंकि आपका एक लाइक, एक शेयर, एक सब्सक्राइब मुझे मोटिवेट करता है। तो मुझे मोटिवेट करते रहिए ताकि मैं ऐसे ही video बनाती रहूँ। तो आज लगभग हम सिक्स टॉपिक, सिक्स टॉपिक पे क्वेश्चन देखेंगे, वो भी एकदम चुने हुए क्वेश्चन होंगे। टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करेंगे। हर एक क्वेश्चन के सामने आंसर होगा ताकि आप कम समय में ज़्यादा ही क्वेश्चन को देख सको। और किसी भी क्वेश्चन पे डाउट हो तो कमेंट सेक्शन में पूछो या फिर ग्रुप डिस्क्रिप्शन में दिया गया है telegram group का लिंक, आप वहाँ से डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हो जो भी आपके क्वेश्चन पे डाउट हो। तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। और अच्छी लगे तो प्लीज़ जिस भी प्लेटफॉर्म पे आप ग्रुप बना के स्टडी कर रहे हैं वहाँ निश्चित ही video को शेयर करें, चाहे व्हाट्सएप ग्रुप हो, telegram group हो, फेसबुक हो, जहाँ भी आप करते हो वहाँ निश्चित ही शेयर करें अपने फ्रेंड सर्कल में। और video achhi lage Like Share Subscribe ज़रूर करें। चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए आते हैं अपने क्वेश्चन पे। हालाँकि इसके 50 क्वेश्चन मैं अभी video बना रही थी, बट कुछ अर्जेंट काम आ गए तो उस कारण मुझे उठना पड़ा और video एंड हो गया। फिर भी मैंने उस video को आप सबके लिए अपलोड कर रखा है। मैं उन 50 क्वेश्चन को नहीं छोड़ी, उन 50 क्वेश्चन को फिर से मैं इस video में ऐड कर रही हूँ, क्योंकि आगे के जो क्वेश्चन है मैं चाहती हूँ उन सबके साथ भी आप इसे देखें। और किसी भी क्वेश्चन को आप जितनी बार देखोगे आपका रिवीजन उतना ही बार होगा और वो क्वेश्चन उतना ही जल्दी आपके माइंड में फिट हो जाएगी। तो हो सके तो अगर आपको video achhi lage तो एक या दो बार निश्चित ही देखें। और चलते हैं अपने क्वेश्चन पे। हमारा पहला क्वेश्चन है शिशु विकास से, पहला टॉपिक है। और इसमें से कुछ क्वेश्चन है जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, किसी न किसी एग्जाम में पूछे पूछे जा चुके हैं। मैं ये नहीं बोलती कि सिर्फ टीजीटी में पूछे गए हैं या फिर एलटी में या फिर जीआईसी या फिर नेट, बट हर एक एग्जाम में ये पूछे गए हैं। और कुछ क्वेश्चन है जो हो सकता है कि फ्यूचर में पूछे जा सकते हैं, ऐसे क्वेश्चन को इसमें लिया गया है। तो चलिए क्वेश्चन को देखते हैं। पहला क्वेश्चन है कि गर्भावस्था का चक्र होता है। तो गर्भावस्था का चक्र गर्भाधान से लेकर जन्म तक को गर्भावस्था का हम चक्र बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नवजात शिशु की जो अवधि होती है वो क्या होती है। तो जो नवजात शिशु की अवधि होती है वह जन्म से एक महीने तक की अवधि को नवजात शिशु की अवधि बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिशु कितने समय तक दूसरे के सहारे अपना जीवन चलाता है। तो वो होता है दो वर्ष तक शिशु जो होते हैं वो दूसरे के ऊपर डिपेंड रहते हैं, बट दो वर्ष के बाद वो धीरे-धीरे सेल्फ डिपेंडेंट होने लगते हैं। जैसे कि प्यास लगी तो पानी पी लेना, शुशु पोटी लगी तो खुद से कर लेना, कुछ ज़रूरतें हुई तो उसकी डिमांड करना। तो जो दो वर्ष तक बच्चे होते हैं वो दूसरों पे डिपेंड रहते हैं, बट दो वर्ष के बाद वो सेल्फ डिपेंडेंट बनने लगते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस अवस्था में शरीर व मन पर नियंत्रण नहीं रहता है? तो इस क्वेश्चन का आंसर देना आप सबके लिए बहुत ही ईजी होगा और ये क्वेश्चन इसको हमने लगभग बहुत बार पढ़ रखा है। और जो बाल विकास है ना, चाइल्ड डेवलपमेंट, इससे मेरे पास बहुत ही अच्छी एक पीडीएफ है, मैंने ऑलरेडी बहुत पहले रेडी कर रखा है। तो अगर आप सब चाहेंगे तो उस पीडीएफ को मैं क्लास के रूप में आप सबके साथ शेयर करूँगी। आप सब देखना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में निश्चित ही कमेंट कीजिएगा और क्वेश्चन अच्छे लगे तो भी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आप सबको क्वेश्चन कैसे लगे हैं। तो किस अवस्था में शरीर व मन पर नियंत्रण नहीं रहता तो वो हो जाएँगे किशोरावस्था। और किशोरावस्था को तनाव एवं तूफान की अवस्था किसने कहा है, ये इसका आंसर भी आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यूनिसेफ की स्थापना कब हुई थी, और ये वाला क्वेश्चन इस बार टीजीटी में भी पूछा गया था, आई थिंक डीएसएसबी भी में पूछा गया था, डीएसएसबी टीजीटी और भी कुछ एग्जाम में पहले पूछे जा चुके हैं। तो यूनिसेफ की स्थापना सन 1946 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किशोरावस्था की अवधि होती है, तो जो किशोरावस्था की अवधि होती है कितनी की होती है, तो 11 वर्ष से 19 वर्ष तक की अवस्था को किशोरावस्था की अवधि कहते हैं। एंड शैशवावस्था की अवधि होती है, तो शैशवावस्था की अवधि एक माह से एक माह से दो वर्ष तक की अवस्था को शैशवावस्था की अवधि बोलते हैं। और ये ऑप्शन के अकॉर्डिंग रहता है, और ये जिस जिस जहाँ से मैंने उठाया है वहाँ पे ऑप्शन में यही था, एक माह से दो वर्ष तक की अवधि को। और ये कई कई राइटर होते हैं ना, राइटर के अनुसार भी ये ऑप्शन बदलते रहते हैं। फिर अधिकतर क्वेश्चन में जो आंसर होते हैं वो हरलॉक महोदय के अकॉर्डिंग होते हैं। तो जो शैशवावस्था की अवधि है वो एक माह से लेकर दो वर्ष तक की अवधि को शैशवावस्था बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रारंभिक बाल्यावस्था की अवधि होती है, तो जो प्रारंभिक बाल्यावस्था की अवधि होती है वो होती है दो से छह वर्ष तक की। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गर्भावस्था किन अवस्थाओं में विभाजित नहीं होती है, तो वो हो जाएँगे किशोरावस्था में। गर्भावस्था के तीन ऑप्शन दिए रहते हैं और लास्ट में एक ऑप्शन दे रखा था किशोरावस्था। तो गर्भावस्था की अवस्था आप सब ऑलरेडी जानते हैं, तो गर्भावस्था की अवस्थाओं में विभाजित नहीं है, तो ये हो जाएँगे किशोरावस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएँगे बालक के विकास को प्रभावित करने वाले मुख्य कारक हैं, तो जो बालक का विकास है उस पर प्रभावित करने वाले मुख्य कारक कौन कौन से हो सकते हैं, तो वो हो सकते हैं वंशानुक्रम, वातावरण एंड आहार। ये तीनों ही बालक के विकास को प्रभावित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शैले ने विकास प्रक्रिया का वर्गीकरण कितने चरणों में किया है, तो शैले ने विकास प्रक्रिया का वर्गीकरण तीन चरणों में किया है, शैशवावस्था, बाल्यावस्था एंड किशोरावस्था। शैशवावस्था के उन्होंने एक से पाँच वर्ष तक की अवस्थाएँ बांटा है एंड बाल्यावस्था को पाँच से बारह वर्ष तक की अवस्थाएँ बांटा है एंड किशोरावस्था को बारह से अठारह वर्ष तक की अवस्थाएँ बांटा है। अभी हमने इससे पहले क्वेश्चन देखा कि किशोरावस्था की अवधि होती है तो ग्यारह से उन्नीस वर्ष, ये ऑप्शन के अकॉर्डिंग भी होता है और हरलॉक महोदय के अनुसार ज़्यादातर क्वेश्चन के आंसर होते हैं जो कि ऐसे बिना नाम लिए पूछे जाते हैं। और अगर ऐसा पूछ दे कि शैले के अनुसार किशोरावस्था की अवधि कितनी होती है तो वहाँ हम बारह से अठारह ही लगाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक परिवर्तन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो जो शारीरिक परिवर्तन की प्रक्रिया है इसे हम जैविक प्रक्रिया कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चिंतन, बौद्धिकता और भाषा की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? तो चिंतन, बौद्धिकता और भाषा की प्रक्रिया को संज्ञानात्मक प्रक्रिया कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानसिक विकास की जो प्रक्रिया है ये कब से आरंभ होती है? तो मानसिक विकास की प्रक्रिया जन्म के बाद से आरंभ होती है। क्वेश्चन में कई बार ऐसे कंफ्यूजन लाइक कंफ्यूजन क्रिएट किए जाते हैं, जैसे कि जो गर्भावस्था की अवस्थाएं होती है उनके, और फिर दे देता है जन्म के बाद। तो ऐसे हम क्वेश्चन को ध्यान में रखेंगे। मानसिक विकास जो होता है ना वो हमेशा जन्म के बाद ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसके परिणाम स्वरूप बच्चे में प्रत्यक्षीकरण होता है तथा उनके ज्ञान में वृद्धि होती है? तो किसके परिणाम स्वरूप बच्चों में प्रत्यक्षीकरण होता है तथा उनके ज्ञान में वृद्धि होती है? तो ये हो जाएंगे मानसिक विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओ नो, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बालक के व्यक्तित्व निर्माण में सहायक है। तो बालक के व्यक्तित्व निर्माण में क्या सहायक है? तो वंश, परंपरा और परिवार। बालक के व्यक्तित्व निर्माण में क्या सहायक है? तो वंश, परंपरा और परिवार। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि समय के आधार पर मानसिक विकास की मुख्य अवस्था नहीं है। तो जो समय है उसके आधार पर मानसिक विकास की मुख्य अवस्था कौन सी नहीं है? तो जाहिर सी बात है कि मृत अवस्था में मानसिक विकास नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस अवस्था में बालक अधिकांश बातें घर वालों के अनुकरण द्वारा सीखता है? तो वो हो जाएंगे शैशवावस्था। शैशवावस्था में बालक का जो आ, बालक जो है अधिकांश बातें घर वालों के अनुकरण द्वारा सीखता है। जैसे कि आप देख सकते हैं जहाँ हिंदी भाषी लोग होते हैं वहाँ बच्चे हिंदी अच्छा बोल लेते हैं, जहाँ भोजपुरी भाषी लोग होते हैं वहाँ बच्चे भोजपुरी अच्छा बोल लेते हैं, एंड जहाँ बच्चे जहाँ लोग इंग्लिश बोलते हैं ना, वहाँ के बच्चे इंग्लिश ईजिली बोल लेते हैं, उन्हें उसके लिए इफ़र्ट्स नहीं लगाने पड़ते, सीखने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और पाँच वर्ष तक के जो अवस्था होती है, इस अवस्था में बच्चे बहुत ही जल्दी सीख लेते हैं। जो बच्चों का ग्रो होता है या फिर सीखने की क्षमता होती है वो ज़्यादा ही होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रसिद्ध बाल मनोवैज्ञानिक रॉस ने बाल बाल विकास की कितनी अवस्थाएँ बताई हैं? अभी हमने इससे पहले शैले के बारे में देखा था। शैले ने तीन चरणों में बांटा है। पहला है शैशवावस्था। शैले ने विकास की प्रक्रिया को तीन अवस्थाएँ बांटा है। यहाँ बाल मनोवैज्ञानिक पूछ रहे रॉस ने विकास की अवस्था को कितने अवस्थाएँ बताया? रॉस के अनुसार यहाँ पूछ रहे कितनी अवस्थाएँ बताए तो चार। शैले के अनुसार पूछेगा तो तीन। शैले ने तीन कौन कौन से बताए हैं? तो वो बताए शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था। शैशवावस्था एक से पाँच वर्ष तक की, बाल्यावस्था पाँच से बारह वर्ष तक की एंड किशोरावस्था बारह से अठारह वर्ष तक की। एंड रॉस ने रॉस ने बाल विकास की तीन अवस्था सॉरी चार अवस्थाओं के बारे में बताया है। चार अवस्थाओं के बारे में बताया है। पहला उन्होंने शैशवावस्था बताया, दूसरा आरंभिक अवस्था, आरंभिक बाल्यावस्था, तीसरा उत्तर बाल्यावस्था एंड चौथा किशोरावस्था। तो शैले पूछे तो तीन और रॉस पूछे तो चार, चार चरणों में इन्होंने विभाजित किया है। शरीर में मात्रात्मक परिवर्तन क्या कहलाता है? तो शरीर में मात्रात्मक परिवर्तन अभिवृद्धि कहलाती है। नेक्स्ट है कि शरीर के विकास की गति की कौन सी श्रृंखलाएँ हैं? तो शरीर के विकास की गति की दो श्रृंखलाएँ हैं। पहला है सिक्लोकॉडल और दूसरा है प्रोमैक्स प्रो प्रोक्सिक मेडिटल्स प्रोक्सिक मेडिटल्स। जो श्रृंखलाएँ, सॉरी, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्रृंखला है जिसमें विकास सर से पाँव की ओर अग्रसर होती है तो क्या कहलाती है? तभी हमने देखा सिफ्लोकॉडल। सिफ्लोकॉडल वो आ, सर से पाँव तक की विकास, आ, सर से पाँव तक की अग्रसर विकास को सिफ्लोकॉडल कहते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री कि शरीर में गुणात्मक मात्रात्मक परिवर्तन क्या कहलाता है? तो शरीर में गुणात्मक और मात्रात्मक परिवर्तन विकास कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बाल मनोवैज्ञानिक संबंधी शोध कब शुरू किए गए? तो जो बाल मनोवैज्ञानिक शोध है इस ये सन 1930 से स्टार्ट किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गर्भावस्था में भ्रूण के वातावरण को क्या कहा जाता है? तो चूंकि गर्भावस्था में पूछ रहा है तो यहाँ हो जाएगा गर्भावस्था का वातावरण। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह प्रक्रिया जिसमें बच्चे के जन्म से पूर्व ही माता पिता के गुण आ जाते हैं उसे क्या कहते हैं? तो इसे हम आनुवांशिकता कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शारीरिक विकास से क्या समझते हैं? तो शारीरिक विकास कद व वजन में बढ़ोतरी, शारीरिक अनुपात में परिवर्तन, दांतों, हड्डी और मांसपेशियों का विकास। शारीरिक विकास से क्या समझते हैं? तो हमारे शरीर में किसी भी तरह के परिवर्तन वो शारीरिक विकास के ही कारण आते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट कि बच्चों में मुस्कुराने की जो प्रवृत्ति है ये कब से आरंभ होती है? तो बच्चों में मुस्कुराने की प्रवृत्ति तीन महीने से आरंभ होती है। एंड बच्चे पहचानने और अजनबी व्यक्तियों में भेद करना प्रारंभ कब से करते हैं? तो बच्चे लोगों को पहचानने और अजनबियों में भेद करने, करना लगभग पाँच या छः महीने की उम्र से कर देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बच्चे दो या तीन शब्द का वाक्य का प्रयोग करते हैं। तो बच्चे दो या तीन शब्द के वाक्य का प्रयोग कब से करने लगते हैं? तो ये दो वर्ष की आयु से करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बच्चे के जन्म के उपरांत माँ के दूध का पहला पीला गाढ़ा स्राव क्या कहलाता है? तो बच्चे के जन्म के उपरांत जो माँ के स्तन से निकला पहला पीला गाढ़ा गाढ़ा दूध होता है, इसे हम कोलेस्ट्रॉम के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जीरो से दो माह के जो बच्चे होते हैं उनकी नींद की अवधि कितनी होती है? तो जो जीरो से दो माह के बच्चे होते हैं उनकी नींद की अवधि बीस से बाईस घंटे की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दो से छः माह के जो बच्चे होते हैं उनकी नींद की अवधि कितनी होती है? तो दो से छः माह के बच्चे की नींद की अवधि सोलह से अठारह घंटे प्रतिदिन होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि क्रेस्मर और सेडलर ने मानव शरीर को कितने भागों में बांटा है? तो क्रेसलर क्रेस्मर और सैडलर ने मानव शरीर को तीन भागों में बांटा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खेल का विकास बालकों में उम्र वृद्धि के साथ साथ हो जाता है। तो जो खेल का विकास है वो बालकों में उम्र वृद्धि के साथ क्या हो जाता है? कम या ज़्यादा? तो जाहिर सी बात है कम होंगे, क्योंकि जैसे जैसे वो बड़े होंगे उनके ऊपर जिम्मेदारियाँ बढ़ती जाएंगी और उसमें फंसते जाएंगे और खेल की तरफ उनका आकर्षण कम होता जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बालकों द्वारा कौन से खेल में प्रतिस्पर्धा की भावना होती है? तो बालकों द्वारा कौन से खेल में प्रतिस्पर्धा की भावना होती है? तो वो हो जाएगा लड़ाई की खेल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जन्म से वृद्धावस्था तक को कितने अवस्थाओं में विभाजित किया गया है? तो जन्म से वृद्धावस्था तक को चार अवस्थाओं में विभाजित किया गया है। पहला है बाल्यावस्था, दूसरा है किशोरावस्था, तीसरा है प्रौढ़ावस्था एवं चौथा है वृद्धावस्था। अच्छा चलिए यहाँ पे तो हमने ये देख लिया कि जन्म से वृद्धावस्था तक को कितनी अवस्थाओं में बांटा है। और एक क्वेश्चन है ये पिछले साल भी आया था और हो सकता है आगे भी आए एग्जाम में। विटामिन डी के बारे में पूछता है कि विटामिन डी की कमी से बच्चों में कौन सी रोग होती है, तो वो हो जाएंगे रिकेट्स। और विटामिन डी की कमी से प्रौढ़ावस्था में कौन सी रोग होती है, तो वो हो जाएंगे ऑस्टियोमलेशिया। एंड विटामिन डी की कमी से वृद्धावस्था में कौन सी रोग होती है, तो वो हो जाएंगे ऑस्टियोपोरोसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तीन से दस साल तक के जो बच्चे हैं उनके कद में हर साल कितनी बढ़ोतरी होती है? तो जो तीन से लेकर दस साल तक के बच्चे होते हैं उनके कद में हर साल पाँच से सात सेंटीमीटर की बढ़ोतरी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्यारह से तेरह साल के बच्चों के कद व वजन में बढ़ बढ़ना क्या कहलाता है? तो जो ग्यारह से लेकर तेरह साल तक के बच्चे हैं उनके कद एवं वजन का बढ़ना विकास का वेग कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी। हमने फोर्टी क्वेश्चन देख लिया और सोलह सोलह से सत्रह मिनट हमें वक्त लगा, तो इसीलिए कम समय में आपके एक आ, अच्छी तैयारी हो, इसे हम quality video बोलते हैं। Video achhi lage तो प्लीज़ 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 इसे Like Share Subscribe ज़रूर करें। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तीन साल के बच्चों में दांतों की जो संख्या है वो कितनी होती है? तो तीन साल तक के बच्चों में जो दांतों की संख्या वो बीस हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य बाल्यावस्था तक बच्चों के दांतों की अवस्था संख्या कितनी होती है? तो तीन साल तक के बच्चों में दांतों की संख्या बीस हो जाती है, लेकिन मध्य बाल्यावस्था तक बच्चों के दांतों की संख्या अट्ठाईस हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस अवस्था के सामाजिक विकास, किसी अवस्था के सामाजिक विकास में यौन विरोध की भावना पाई जाती है? तो किस अवस्था के सामाजिक विकास में यौन यौन विरोध की भावना पाई जाती है? तो ये हो जाएंगे उत्तर बाल्यावस्था। यहाँ पे यौन विरोध की भावना से ये है कि जो बाल्यावस्था में बच्चे होते हैं ना, अगर लड़का हुआ तो उन्हें अपने मम्मी से ज़्यादा प्रेम होता है और अगर लड़की हुई तो उन्हें अपने पापा से ज़्यादा प्रेम होता है। यही पूछ रहे हैं कि किस अवस्था में सामाजिक विकास में यौन विरोध की भावना पाई जाती है, तो वो हो जाएंगे उत्तर बाल्यावस्था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बालक की कौन सी अवस्था मनोवैज्ञानिक अवस्था कहलाती है? तो वो हो जाएंगी किशोरावस्था। और इसी इसी अवस्था को तनाव एवं तूफान की अवस्था भी बोलते हैं, किशोरावस्था को। और इसे कहा किसने, ये आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बहिर्मुखी और अंतर्मुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण किसने किया है? तो जो बहिर्मुखी और अंतर्मुखी व्यक्तित्व का वर्गीकरण इसे जुंग ने कहा, जुंग ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्यक्तित्व की धारणा को क्या आ, माना जाता है? तो व्यक्तित्व की जो धारणा है इसे मनोशारीरिक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स कि सामाजिक रूप से मान्यता प्राप्त व्यवहारों को सीखना और दूसरों के साथ मिलजुल कर व्यवहार करना क्या कहलाता है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है, ज़ाहिर सी बात है इसमें सामाजिक पूछा है तो सामाजिक है तो सामाजिक विकास कहा जाएगा। वन मिनट। हम्म तो जो सामाजिक रूप से मान्यता प्राप्त व्यवहारों को सीखना और दूसरे के साथ मिलजुल कर व्यवहार करना क्या कहलाता है? तो ये सामाजिक विकास कहलाएगा। देख लेते हैं इसके आंसर हम। यहाँ पे आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन कि भावनाओं पर नियंत्रण रखना और उन भावनाओं को सामाजिक मान्यता प्राप्त तरीकों द्वारा प्रदर्शित करना क्या कहलाता है? तो भावनाओं पर नियंत्रण रखना और उन भावनाओं को सामाजिक मान्यता प्राप्त तरीकों द्वारा प्रदर्शित करना संवेगात्मक विकास कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह अवस्था जब बच्चों में आत्मविश्वास और आत्मसम्मान की भावना विकसित होती है तो क्या कहलाती है? तो वो मध्य बाल्यावस्था कहलाएगी। वह अवस्था जब बच्चों में आत्मविश्वास और आत्मसम्मान की भावना विकसित होती है, वह अवस्था बाल्यावस्था कहलाएगी। बाल्यावस्था में बच्चों में आत्मविश्वास एवं आत्मसम्मान की भावना विकसित होती है। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है कि संज्ञानात्मक विकास का क्या अर्थ है? बच्चों को सॉरी संज्ञानात्मक विकास का क्या अर्थ है? ये पूछ रहा है क्वेश्चन में, आंसर में आएगा कि जो बच्चों को सोचने, तर्क करने और समस्याओं का निवारण करने की जो क्षमता का विकास है, इसे ही संज्ञानात्मक विकास कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी है कि किशोरावस्था में शिशु के सिर है सॉरी किशोरावस्था में जो शिशु का सिर है वो पूरे शरीर की लंबाई का अनुपात क्या होता है? यहाँ किशोरावस्था पूछा है। क्वेश्चन में कई बार ये पूछता है कि जब बच्चे जन्म लेते हैं तो उनके जो सिर है और शरीर, पूरे शरीर है उसका अनुपात क्या होता है? तो वहाँ पर हो जाएगा एक अनुपात चार। ये जब बच्चे जन्म लेते हैं उस समय का है और मतलब शैशवावस्था भी मान सकते हैं। लेकिन जब किशोरावस्था है उस समय में जो सी, सी, बच्चे का सिर है और पूरे शरीर है उसका अनुपात एक अनुपात दस होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन कि अनुभूति की भावना किसके परिणाम स्वरूप मुख्य रूप से विकसित होती है? तो जो अनुभूति की भावना है किसके परिणाम स्वरूप मुख्य रूप से विकसित होती है? तो ये हो जाएँगे ऑप्शन नंबर, सॉरी मुझे एक्चुअली प्रैक्टिस शीट करवाने की आदत है, मैंने ज़्यादातर प्रैक्टिस शीट कराया है, क्लासेस भी दी है, बट कुछ टॉपिक पे ज़्यादातर प्रैक्टिस शीट कराया है, इसलिए मुझे ऑप्शन नंबर बोलने की आदत हो गई है। तो अभी हम क्वेश्चन नंबर 51 देख रहे हैं। तो अनुभूति की भावना किसके परिणाम स्वरूप मुख्य रूप से विकसित होती है? तो वो हो जाएँगे मानसिक विकास। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मनोलैंगिक शब्द के कितने घटक हैं? तो जो मनोलैंगिक शब्द है इसके तीन घटक होते हैं और कौन-कौन से होते हैं ये भी हम देख लेंगे। तो पहला आ जाएगा लैंगिक, दूसरा मानसिक, तीसरा शारीरिक। मनोलैंगिक शब्द के कितने घटक होते हैं? तो तीन होते हैं, लैंगिक, मानसिक एवं शारीरिक। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53 कि सिगमंड फ्रायड के अनुसार जो लैंगिक शक्ति का, लैंगिक शक्ति क्या कहलाती है? तो जो सिगमंड फ्रायड के अनुसार लैंगिक शक्ति क्या कहलाती है? तो इसे हम लिबिडो कहते हैं। और ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है और एक बार नहीं बारंबार पूछा जा चुका है। तो जो सिग, सिगमंड फ्रायड है इनके अनुसार लैंगिक शक्ति क्या कहलाती है? तो लिबिडो कहलाती है। नेक्स्ट पे आते हैं। फ्रायड के अनुसार मनोलैंगिक विकास के सिद्धांत कितने हैं? तो जो फ्रायड है इनके अनुसार मनोलैंगिक विकास के सिद्धांत पाँच हैं। थोड़ा जूम कर लेते हैं कौन-कौन से हैं। तो पहला हो जाएगा मुख्य अवस्था, जन्म से एक साल तक, एक साल तक का, और इसमें जो कार्य होता है बच्चों का जन्म से एक साल तक वो चूसना और निगलना होता है। सकिंग और निगलना इसलिए क्योंकि जो बच्चे होते हैं स्टार्टिंग के सिक्स मंथ माँ पे डिपेंडेंट होते हैं, उसके बाद वो थोड़ा-थोड़ा सॉफ्ट ड्राई सॉफ्ट फूड लेते हैं, इसलिए जन्म से जो एक साल तक का अवस्था होता है वो उसमें उनका कार्य होता है चूसना एवं निगलना। दूस, दूजा अवस्था है गुदावस्था, इसे ये दो से तीन साल तक की अवस्था होती है और इस अवस्था में जो इनके कार्य होते हैं वो है मलमूत्र त्याग का ज्ञान, इसमें ये मलमूत्र त्यागने का सीखते हैं। एंड तीजा अवस्था होता है, तीसरा अवस्था है वो है लिंग प्रधान प्रधान अवस्था। ये अवस्था चार से पाँच साल तक की एज में होती है और इसमें जो कार्य होते हैं वो होते हैं ज्ञानेंद्रिय क्रियाएँ। एंड चौथा अवस्था अव्यक्त अवस्था, अव्यक्त अवस्था छः से बारह साल तक की अवस्था को बोलते हैं। एंड पांचवा अवस्था है ज्ञानेंद्रिय अवस्था, इसे हम तेरह से ऊपर की अवस्था को ज्ञानेंद्रिय अवस्था बोलते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं।
नेक्स्ट है कि फ्रायड के अनुसार मन की पहलू होते हैं। तो जो फ्रायड के अनुसार है मन की पहलू आ, आ, कितने होते हैं? तो पहले तो दो होते हैं। तो अकारात्मक पहल एवं गत्यात्मक पहलू। अकारात्मक पहलू एवं गत्यात्मक पहलू। फ्रायड के अनुसार मन के दो पहलू होते हैं, अकारात्मक पहलू एवं गत्यात्मक पहलू। नेक्स्ट है कि फ्रायड के अनुसार मन के जो अकारात्मक पहलू हैं इसके कितने भागों में विभाजित किया गया है? तो जो फ्रायड के अनुसार मन के जो अकारात्मक पहलू हैं इसे तीन भागों में विभाजित किया गया है। पहला है चेतना, दूसरा है अर्धचेतन मन और तीसरा है अचेतन मन। अब नीचे देखते हैं कि चेतन मन क्या है। तो चेतन मन पहलू, चेतन मन पहलू जिनसे विचारों, इच्छाओं, अनुभव, प्रत्यक्षों से वर्तमान समय में अवगत होते हैं। चेतन मन किसे कहते हैं? चेतन मन किसे कहते हैं? तो वैसे पहलू जिनसे विचारों, इच्छाओं, अनुभव एवं प्रत्यक्षों से वर्तमान समय में हम अवगत होते हैं उसे हम चेतन मन कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मन का वह भाग जो चेतन मन से बड़ा परंतु अचेतन मन से छोटा हो उसे हम क्या कहते हैं? तो मन का वह वह भाग जो कि चेतन मन से बड़ा हो परंतु अचेतन मन से छोटा हो उसे हम अर्धचेतन मन कहते हैं। क्वेश्चन देखिए कितने तरीकों से पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन कि जो गत्यात्मक पहलू है इसे कितने भागों में बांटा गया है? तो गत्यात्मक पहलू को भी तीन भागों में बांटा गया है। पहला है उआ और दूसरा है अह अह जैसे उआ को हम इड बोलते हैं, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं मैंने इड लिखा है। अह को ईगो बोलते हैं और पराह को सुपर ईगो बोलते हैं। इसमें से कुछ भी एग्जाम में दे सकता है, इसलिए मैंने दोनों वर्ड को इसमें शामिल किया है। नेक्स्ट है कि निद्रावस्था में होने वाली जो मानसिक प्रक्रिया है उसे हम क्या बोलते हैं? तो जो निंद्रा में हो, निद्रावस्था में होने वाली मानसिक प्रक्रिया को हम स्वप्न दोष के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है डीपीटी का पहला टीका कब लगाया जाता है? तो जो डीपीटी का पहला टीका है इसे एक माह की आयु में लगाते हैं। 62 नंबर क्वेश्चन है कि बीसीजी का टीका कब दिया जाता है? तो बीसीजी का टीका जन्म के समय दिया जाता है और ये तप, तपेदिक नामक बीमारी जिसे टीबी टीबी बोलते हैं उससे रक्षा करता है। और डीपीटी का टीका पहला टीका ये एक माह के आयु में लगा दिया जाता है।
और जीवन रक्षक घोल उपयोगी है तो जीवन रक्षक घोल कब उपयोगी है? तो ये डायरिया में उपयोगी है, निर्जलीकरण में उपयोगी है। और जीवन रक्षक घोल का नाम क्या है? तो ओ आर एस इसे रेडी कैसे करते हैं? तो चीनी और नमक को, को पानी में डाल के मिश्रित करके हम जीवन रक्षक घोल का निर्माण करते हैं, जिसका इस्तेमाल हम डायरिया निर्जलीकरण में करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टीका टीकाकरण बच्चों को बचाता है। तो जो टीकाकरण है वो बच्चों को किससे बचाता है? तो पोलियो से, हेपेटाइटिस से, चेचक से, टीबी से, बहुत सी बीमारियों से बचाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक नवजात शिशु की जो औसत ऊंचाई होती है, यहाँ पे औसत पूछ रहा है, तो एक नवजात शिशु की जो औसत ऊंचाई होती है वो 20 सेंटीमीटर होती है। एग्जाम में 18 से 20 भी आ सकता है, तो ऐसे में भी आता है। तो एक नवजात शिशु की जो औसत ऊंचाई होती है वो 18 से 20 सेंटीमीटर होती है। और बच्चे की जो प्रथम सामाजिक समाजीकरण की जो प्रक्रिया है वो प्रारंभ कहाँ से होती है? तो बच्चे की जो प्रथम समाजीकरण की प्रक्रिया है वो जाहिर सी बात है घर से प्रारंभ होगी, क्योंकि बच्चा घर ही में तो रहता है ना, तो घर से उनकी समाजीकरण की प्रक्रिया प्रारंभ होती है। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है, जैसे जैसे शिशु प्रतिदिन, प्रति माह, प्रति वर्ष बढ़ता जाता है, वैसे वैसे उसकी मानसिक शक्तियों में परिवर्तन होता रहता है। और ये कथन किसके द्वारा कहा गया है? एक बार फिर से पढ़ लेते हैं। जैसे जैसे शिशु प्रतिदिन, प्रति माह, प्रति वर्ष बढ़ता जाता है, वैसे वैसे उसकी मानसिक शक्तियों में परिवर्तन होता रहता है। तो इस कथन को किसने कहा है? इस कथन को सोरेसन ने कहा है। हम आंसर देख लेते हैं एक बार। तो यहाँ पे हो जाएंगे सोरेसन। जैसे जैसे शिशु प्रतिदिन, प्रतिमाह, प्रतिवर्ष बढ़ता जाता है, वैसे वैसे उसकी मानसिक शक्तियों में परिवर्तन होता रहता है। और ये कथन सोरेसन के द्वारा कहा गया है। नेक्स्ट पे आ जाते हैं। नेक्स्ट है कि नागरिकता की सर्वोत्तम शिक्षा बच्चों, नागरिकता की सर्वोत्तम शिक्षा बच्चा माता के चुंबन और पिता के दुलार में पाता है। यह कथन किसके द्वारा कहा गया है? कथन को एक बार ठीक से पढ़ लेते हैं। नागरिकता की सर्वोत्तम शिक्षा बच्चा माता के चुंबन और पिता के दुलार में पाता है, यह कथन मैजनी ने कहा था। ये कथन मैजनी के द्वारा कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परिवार सामाजिक जीवन की सर्वोत्तम पाठशाला है, और यह कथन किसके द्वारा कहा गया है? परिवार सामाजिक जीवन की सर्वोत्तम पाठशाला है, यह कथन किसके द्वारा कहा गया है? तो यह कथन अरस्तु के द्वारा कहा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परिवर्तन श्रृंखला की वह अवस्था जिसमें भ्रूणा से, भ्रूणावस्था से लेकर प्रौढ़ावस्था तक गुजरता है, विकास क्या कहलाता है? सॉरी, परिवर्तन श्रृंखला की वह अवस्था जिसमें भ्रूणावस्था से लेकर प्रौढ़ावस्था तक गुजरता है, विकास कहलाता है। यह कथन किसके द्वारा कहा गया है? तो यह कथन वाटलर मुनरो के द्वारा कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि व्यक्तित्व अध्ययन द्वारा, व्यक्तित्व अध्ययन द्वारा शोधकर्ता एक सामाजिक तथ्य के अंतर्गत विविध कारकों को समझने का प्रयत्न करता है, जिससे वे एक संगठित, जिससे एक संगठित समग्र बनाते हैं। यह कथन किसके द्वारा कहा गया है? तो यह कथन युंग महोदय के द्वारा कहा गया है। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है कि चार वर्ष के बालक किस प्रकार के रंगों को पहचानने में समर्थ होते हैं? तो जो चार वर्ष के बालक होते हैं वो किस प्रकार के रंगों को पहचानने में समर्थ होते हैं? तो वो होते हैं प्राथमिक। अब प्राथमिक रंग कौन कौन से होते हैं कमेंट सेक्शन में बताएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जैविक रूप से व्यवस्थित परिवर्तन जो कि मनुष्यों में होते हैं और परिवार पर्यावरणीय प्रभाव से संबंधित नहीं होते, क्या कहलाते हैं? जैविक रूप से व्यवस्थित परिवर्तन जो कि मनुष्यों में होते हैं और पर्यावरणीय प्रभाव से संबंधित नहीं होते, ये परिपक्वता कहलाते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं। पारिस्थितिक पारिस्थितिक मॉडल का क्या अर्थ होता है? पारिस्थितिक मॉडल का क्या अर्थ होता है? तो यहाँ आंसर हो जाएगा सामाजिक, सांस्कृतिक और रचनाओं के बदलते व्यवहार में बदलाव होना पारिस्थितिक मॉडल कहलाता है। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है कि एक ही आयु वर्ग के लोगों का समूह क्या कहलाता है? तो एक ही आयु वर्ग के लोगों का समूह जत्था कहलाता है। एक ही आयु वर्ग के लोगों का जो समूह है उसे हम जत्था बोलते हैं। नेक्स्ट है कि सात से ग्यारह वर्ष की आयु, सात से ग्यारह वर्ष की आयु की वह अवस्था जिस जिस दौरान बच्चे शारीरिक रूप से मौजूद वस्तुओं के बारे में तर्कसंगत तर्क सीखते हैं, तो इस अवस्था को क्या कहते हैं? सात से ग्यारह वर्ष की आयु की वह अवस्था जिस दौरान बच्चे शारीरिक रूप से मौजूद वस्तुओं के बारे में तर्कसंगत तर्क सीखते हैं, इस अवस्था को कंक्रीट परिचालन अवस्था कहते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं।
विकास के पहलुओं में क्या शामिल है? तो विकास के पहलुओं में जैविक विकास, संज्ञानात्मक विकास, सामाजिक विकास, भावनात्मक विकास, ये सारे ही शामिल हैं। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, बाल्टेस के अनुसार विकास होता है। तो बाल्टेस के अनुसार विकास बहुआयामी और बहुदिशात्मक होता है। नेक्स्ट पे आते हैं, शरीर के तंत्रिका तंत्र का ढांचा तो जन्म के समय ही बन जाता है, किंतु उसका क्रियात्मक विकास सामान्य रूप से होता है। तो कब से होता है? शरीर के तंत्रिका तंत्र का जो ढांचा है वो तो जन्म के समय ही बन जाता है, किंतु उसका क्रियात्मक विकास कब से प्रारंभ होता है? तो ये चार वर्ष की आयु में प्रारंभ होता है। नेक्स्ट पे आते हैं, शैशवावस्था में सांवेगिक विकास का अध्ययन किया जाता है। कैसे? शैशवावस्था में सांवेगिक विकास का अध्ययन किया जाता है कैसे? तो ये हो जाएँगे निरीक्षण से। नेक्स्ट है कि सामान्य से कितने वर्ष में बालकों में समय, सामान्य से कितने वर्ष में बालकों में स्मरण शक्ति का विकास हो जाता है? तो सामान्य से कितने वर्षों में बालक, सामान्य जो बालक हैं उनमें कितने वर्ष में स्मरण शक्ति का विकास हो जाता है? तो वो हो जाएँगे छः वर्ष में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसके द्वारा बच्चा सहयोग, त्याग, अनुकूलता तथा प्रतिस्पर्धा और सामाजिक गुणों को सीखता है? तो ये हो जाएँगे खेल। खेल के माध्यम से बच्चे एक दूसरे का सहयोग करते हैं खेलने में, त्यागना, जैसे कि तू मेरी बैट जगह बैटिंग कर ले, मैं तेरी जगह बैटिंग कर लेता हूँ। अनुभव, अनुकूलता, एक दूसरे के साथ प्रतिस्पर्धा, सामाजिक गुणों का विकास वो खेल के माध्यम से सीखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि शिशु का वजन एक वर्ष में होता है। तो जो शिशु का वजन है वो एक वर्ष में कितना हो जाता है? तो वो हो जाता है नौ केजी का। और जब शिशु जन्म लेता है तब वो कितने केजी का होता है? तो वो ढाई से लेके साढ़े तीन केजी का होता है एक स्वस्थ शिशु। और शिशु का वजन एक वर्ष में नौ किलो का होता है। और शिशु का जो वजन है कितने महीने में आ, महीने में जो होता है वो डबल हो जाता है, तो वो चार से छः महीने में डबल हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खसरा, गलसुआ तथा रुबेला रोग हेतु टीकाकरण लगाए जाते हैं। तो खसरा, गलसुआ तथा रुबेला रोग के लिए कौन से टीका लगाए जाते हैं? तो वो होते हैं M M R M M R टीका लगाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एकीकृत बाल विकास योजना की स्थापना कब हुई थी? तो जो एकीकृत बाल विकास की योजना की स्थापना सन 1975 ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रोटीन की कमी से बच्चों में कौन से रोग हो जाते हैं? तो प्रोटीन की कमी से बच्चों में क्वाशियोरकर रोग हो जाता है। क्वाशियोरकर रोग में बच्चों में प्रोटीन की कमी होती है, लेकिन ऊर्जा की कमी नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। ऊर्जा और प्रोटीन की कमी से बच्चों में मैरामस रोग होता है और प्रोटीन की कमी से बच्चों में क्वाशियोरकर रोग होता है। मैरामस रोग को हम सूखा रोग के भी नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्यक्ति के रोग व मृत्यु से लड़ने की क्षमता को क्या कहते हैं? तो इसे रोग क्षमता कहते हैं। कौन सी विधि बाल अध्ययन के लिए सर्वोत्तम एवं प्रमाणिक है? तो कौन सी ऐसी विधि है जो बाल अध्ययन के लिए सर्वोत्तम एवं प्रमाणिक है? अभी हमने इसे क्वेश्चन देखा था, देखते हैं। आ, वो कहीं शायद मिक्स हो गए क्वेश्चन। हाँ, बाल मनोवैज्ञानिक संबंधी शोध कब शुरू किए गए थे? तो सन 1930 में किए गए थे। और यहाँ पे पूछ रहे हैं कौन सी विधि बाल अध्ययन के लिए सर्वोत्तम एवं प्रमाणिक अध्ययन है? तो वो हो जाएँगे निरीक्षण की विधि। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वह बच्चे जिनके परिवार का वातावरण प्रजातांत्रिक होता है, अन्य बच्चों की अपेक्षा वो बच्चे कैसे होते हैं? तो जिन बच्चों के जो परिवार के वातावरण है वो प्रजातांत्रिक होंगे, वे बच्चे, वे बच्चों में, उन बच्चों में नैतिकता और निर्माणशीलता के जो गुण हैं वो अत्य, वो अधिक होते हैं। तो ये शिक्षा, ये बाल मनोवैज्ञानिक से क्वेश्चन थे शिशु विकास से। अब आ, एक टॉपिक हमारे कंप्लीट हुआ, नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है, इसमें मैंने चार ऑप्शन रखे हैं, आप चाहें तो मेरे साथ क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ये शोध एवं सांख्यिकी रिसर्च एवं सैटेलाइट से क्वेश्चन है।
और इसमें पहला क्वेश्चन है, केंद्रीय प्रवृत्ति की मापन की विधि है। तो केंद्रीय प्रवृत्ति की मापन की विधि कौन सी है? समानांतर माध्य, मोड, मोड को हम बहुलक के नाम से भी जानते हैं। ऑप्शन सी है माध्यिका एंड ऑप्शन डी है ये सभी। तो जो केंद्रीय प्रवृत्ति के मापन की जो विधि है वो कौन सी है? तो वो हो जाएँगे ऑप्शन नंबर डी, ये सारे ही समानांतर माध्य, मोड जिसे हम बहुलक के नाम से भी जानते हैं, एंड ऑप्शन सी माध्यिका, ये सारे ही हैं। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है कि निम्न में से किसका अध्ययन माध्यमिका के द्वारा किया जाता है? बेरोजगारी, गरीबी, जनसंख्या या फिर ये सभी। तो किसका अध्ययन माध्यमिका के द्वारा किया जाता है? तो यहाँ ऑप्शन डी सही हो जाएँगे, ये सारे ही। बेरोजगारी, गरीबी एवं जनसंख्या, इन सब का अध्ययन माध्यमिका के द्वारा किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्रीय प्रवृत्ति की सर्वोत्तम माप कौन सी है? बहुलक, चल माध्य, जनसंख्या या फिर गुणोत्तर माध्य। तो जो केंद्रीय प्रवृत्ति की सर्वोत्तम माप की माप कौन सी है? तो केंद्रीय प्रवृत्ति की सर्वोत्तम माप ऑप्शन नंबर सी जनसंख्या होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि इनमें से बहुलक होगा तो बहुलक क्या होगा? दो, चार, छः, आठ, दस, दो एवं बारह, इनमें से बहुलक कौन सा है? तो इसमें कौन से ऐसे नंबर हैं जिसे दोहराए गए हैं या फिर जो ज़्यादा बार आए हैं, आप देख सकते हैं। तो यहाँ दो दो बार आया, बाकी सारे वर्ड दो तीन बार आया है, बाकी सारे वर्ड एक ही बार आए हैं। तो वो हो जाएँगे ऑप्शन नंबर ए दो, इनमें से बहुलक दो होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैसे चर जो स्वतंत्र चर पर आश्रित होते हैं क्या कहलाते हैं? स्वतंत्र चर, आश्रित चर, बाह्य चर या फिर कोई नहीं। यहाँ क्वेश्चन में ही आपको आंसर दिया गया है कि वैसे चर जो स्वतंत्र चर पे आश्रित होते हैं तो वो आश्रित हैं, तो इसलिए वो आश्रित चर ही कहलाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस सांख्यिकी किस किस सांख्यिकी में वास्तविक तथ्यों एवं विभिन्न समस्याओं पर सांख्यिकी रीतियों का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट पेज में यह क्वेश्चन हम देख लेते हैं। अच्छा, मिसिंग है, कुछ क्वेश्चन मिसिंग हो गए बीच के, उसे मैं नेक्स्ट वीडियो में इंक्लूड कर दूँगी या फिर इसका मैं एक और वीडियो बना दूँगी जिस पर शोध एवं संस्थान होंगे, उसमें वो क्वेश्चन होंगे। तो डायरेक्टली हम पाँच के बाद पंद्रह देख रहे हैं, बीच के हमारा दस क्वेश्चन मिसिंग है।
ठीक है, वे कौन से तथ्य हैं जो हमेशा अंकों या संख्याओं के माध्यम से प्रस्तुत किए जाते हैं? तो वे कौन से तथ्य हैं जो हमेशा अंकों और संख्याओं के माध्यम से प्रस्तुत किए जाते हैं? तो आवृत्ति तथ्य, ऑप्शन ए है आवृत्ति तथ्य, ऑप्शन बी है संख्यात्मक तथ्य, ऑप्शन सी है सामूहिक तथ्य एंड ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो वे कौन से तथ्य हैं जो हमेशा अंकों या संख्याओं के माध्यम से प्रस्तुत किए जाते हैं? आप देख सकते हैं क्वेश्चन में ही आपसे बोल रहा है संख्याओं, तो यहाँ ऑप्शन हो जाएँगे बी सही, संख्यात्मक तथ्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्यक्तिगत तथ्य तथा सामाजिक तथ्य किस माध्यम के प्रकार है? व्यक्ति व्यक्तिगत तथ्य तथा सामूहिक तथ्य किस तथ्य के प्रकार है? ऑप्शन ए है सामूहिक तथ्य, ऑप्शन बी है गणात्मक तथ्य, ऑप्शन सी है संख्यात्मक तथ्य एंड ऑप्शन डी है कोई नहीं। तो जो व्यक्तिगत तथ्य तथा सामूहिक तथ्य हैं ये संख्या ऑप्शन नंबर सी संख्यात्मक तथ्य के अंतर्गत आएँगे। यहाँ कोई क्वेश्चन में सामूहिक दिया हुआ है इसलिए सामूहिक नहीं लगा देंगे, ये गलत हो जाएँगे। व्यक्तिगत तथ्य और सामूहिक तथ्य पूछ रहा है और ये किस तथ्य के प्रकार है? तो ये संख्यात्मक तथ्य के प्रकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। जिस रूप में तथ्य प्राप्त होते हैं उन्हें उसी रूप में प्रदर्शित किया जाना कौन सा तथ्य कहलाता है? तो व्यक्ति व्यक्ति वैयक्तिक तथ्य, सांख्यिकी तथ्य, गणनात्मक तथ्य या फिर कोई नहीं। तो जिस रूप में तथ्य प्राप्त होते हैं उन्हें उसी रूप में प्रदर्शित किया जाना व्यक्तित्व तथ्य कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बहुलक होता है, बहुलक कैसा होता है? तो निरंतर आवृत्ति वाला पद, मध, मध्यम मध्यम आवृत्ति वाला पद, औष आवृत्ति वाला पद या फिर मध्यांकांतर वाला मध्यमान। तो जो बहुलक होता है वो मध्यम आवृत्ति वाला पद कहलाता है। ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट पे आते हैं। बीच के दो दस क्वेश्चन मिसिंग है, वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको दे दूंगी, या फिर मैं इसका एक और क्लीन वीडियो बना दूंगी जो मैं एक ही साथ छः टॉपिक को लेके चल रही हूँ। मैं कभी इसका एक सिंगल टॉपिक भी लेके आ जाऊंगी। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्टी है कि सांख्यिकी गणनाओं का विज्ञान है, किसने कहा है? सांख्यिकी गणनाओं का विज्ञान है, यह किसने कहा है? तो बाउले ने, लुडवर्ग ने, फ्रायड ने या फिर युंग ने। तो जो सांख्यिकी गणनाओं का विज्ञान है यह बात बाउले ने कहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संख्यात्मक तथ्यों को कितने भागों में बांटा जा सकता है? तो एक भाग, दो भाग, चार भाग या फिर पांच भाग। तो जो संख्यात्मक संख्यात्मक तत्व हैं इन्हें option number B option number B दो भागों में बांटा जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन कि विश्वसनीयता को मापने की पद्धति में सर्वाधिक प्रचलित पद्धति कौन सी है? विश्व विश्वा विश्वास विश्वसनीयता को मापने की जो पद्धति है, इसे सर्वाधिक प्रचलित पद्धति मापने की जो पद्धति में सर्वाधिक प्रचलित पद्धति कौन सी है? ऑप्शन ए है आंतरिक संगति पद्धति, ऑप्शन बी है परीक्षा पुनः पुनः परीक्षा पद्धति, तुलनीय स्वरूप पद्धति, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो जो विश्वसनीयता को मापने की जो पद्धति है, इसमें सर्वाधिक प्रचलित पद्धति आंतरिक संगति पद्धति है। ऑप्शन ए सही हो जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अब यहाँ से हमारा आरडीए सेकंड टॉपिक भी हमारे कम, हमारे कंप्लीट हुआ। दस क्वेश्चन मिसिंग थे, वो मैं फिर ला दूँगी। यहाँ हम आरडीए को देख लेते हैं। आरडीए को लेकर आप सबको काफ़ी कंफ्यूजन रहता है। ये आरडीए ट्वेंटी ट्वेंटी वाला है और साथ में मैंने 2010 के भी आरडीए से जो क्वेश्चन है, सॉरी जो जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स है उसे इंक्लूड किया रखा है। तो आरडीए 2020 के अनुसार जो मैन की हाइट है, आदमी लोगों की हाइट है, वो पाँच पाँच पॉइंट आठ फीट रखा गया है। लेकिन 2010 में जो मैन होते हैं उनकी जो हाइट है वो पाँच पॉइंट सिक्स निर्धारित की गई थी, बट अभी दो पॉइंट इंक्लूड कर दिया गया है। और जो वुमेन थी, वुमेन की जो हाइट है वो पाँच पॉइंट थ्री फीट है। ये आर डी ए दो हज़ार बीस के अनुसार है, लेकिन आर डी ए दो हज़ार दस में जो वुमेन थी उनकी जो हाइट थी वो पाँच फीट थी। नेक्स्ट आते हैं। नेक्स्ट है कि 2000 केसीएल पर कितना ग्राम फाइबर ले देना है। तो जो दो दो हज़ार केसीएल, अगर कोई आदमी दो हज़ार केसीएल फाइबर ले रहा है, दो हज़ार केसीएल पर कितना ग्राम फाइबर देना होता है, तो वहाँ पर हो जाएंगे ऑप्शन नंबर सॉरी चालीस ग्राम फाइबर। और ये भोज्य पदार्थ के पाचन में मदद करता है। जो फाइबर होते हैं ये भोज्य पदार्थ के पाचन में हेल्प करते हैं। नेक्स्ट है कि सेकेंडरी वर्कमैन का बॉडी जो वेट है वो कितना होना चाहिए। तो जो सेकेंडरी क्वेश्चन सेकेंडरी में पूछ सकता है, लेकिन सेकेंडरी हो, मध्यम हो या भारी कार्य करने वाले हो, सबके जो आदमी लोग हैं उनकी जो वेट है वो 65 केजी होनी चाहिए, जो हाइट है 5.8 फीट होनी चाहिए। और जो 2010 था उसमें 60 केजी निर्धारित किया गया था, 2020 में पैंसठ केजी निर्धारित की गई है। नेक्स्ट है कि एक मध्यम क्रियाशील पुरुष को कितनी विटामिन सी की आवश्यकता होती है। तो मध्यम हो, भारी हो या फिर हल्का कार्य करने वाले हो, सबके लिए 80 एम जी विटामिन सी की आवश्यकता होती है।
नेक्स्ट है कि सामान्य मध्यम भारी क्रियाशील पुरुष को कितने ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है? तो सामान्य हो, मध्यम हो, भारी क्रियाशील आ, मतलब कैसे भी कार्य करने वाले पुरुष हो, उन्हें चौवन चौवन ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है। एक के जी अगर आपका वेट है तो आपको आरडीए 2010 के अनुसार एक ग्राम प्रोटीन लेना होता था, बट आरडीए 2020 के अनुसार अगर आपका वेट एक के जी है तो आपको प्रोटीन 0.83 ग्राम लेना होगा। यहाँ पे कम कर दिया गया है प्रोटीन की मात्रा। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है कि हल्का कार्य, सेकेंडरी कार्य, हल्का कार्य जिसे हम सेकेंडरी भी बोलते हैं, करने वाले जो पुरुष हैं उन्हें फाइबर प्रतिदिन कितना लेना चाहिए? अभी हमने देखा था जो 2000 के सी एल क्वेश्चन को देख लेते हैं या फिर मेरे पास नोट्स हैं। हाँ, 2000 के सी एल पर कितना ग्राम फाइबर देना चाहिए? तो 40 ग्राम हमने देखा था। और ये फाइबर जो होते हैं वो भोज्य पदार्थों को पाचन में हेल्प करते हैं, ये भी हमने देखा था। अब यहाँ पूछा है जो कि हल्का कार्य करते हैं ऐसे पुरुष को फाइबर की प्रतिदिन कितना मिलना चाहिए? तो वो हो जाएंगे 30 ग्राम पर डे, और 40 ग्राम मध्यम कार्य करने वालों को और 50 ग्राम भारी करने वा-, भारी कार्य करने वालों को फाइबर की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट है कि मध्यम काम करने वाली महिला को एक दिन में कैल्शियम मिलना चाहिए, कितना लेना चाहिए? तो जो मध्यम कार्य करती हैं ऐसी महिला को एक दिन में 1000 एम जी कैल्शियम लेना चाहिए। सामान्य या भारी सबके लिए 1000 एम जी कैल्शियम लेना चाहिए। एंड जो दुग्धपान कराती हैं महिला उन्हें 1200 एम जी कैल्शियम लेना चाहिए। नेक्स्ट है कि सामान्य पुरुष को आयरन तत्व कितना लेना चाहिए? जो सामान्य पुरुष हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सम, कितना नंबर, अठारह नंबर। अच्छा, इसमें भी लगता है दो पेज मिसिंग हो गए हैं। तो जो सामान्य पुरुष को आयरन कितना लेना चाहिए? तो 19 एम जी लेना चाहिए और महिला को 29 एम जी लेना चाहिए, और जो प्रेग्नेंट महिला है उन्हें 27 एम जी लेना चाहिए, और जो दूध पिलाने वाली महिलाएं हैं उन्हें 23 एम जी लेना चाहिए आयरन। कुछ, कुछ पेजेस मिसेज है, मिसिंग है, उसे मैं नेक्स्ट वीडियो में दे दूंगी आप सबको। हालांकि मैंने आरडीए पे बहुत ही अच्छी वीडियो बना रखी है, आप चाहें तो आरडीए का वीडियो जाके चैनल पे देख सकते हैं या फिर डिस्क्रिप्शन में दिया गया telegram group का लिंक आप वहां पे भी जाके देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो दूध पिलाने वाली माता है इन्हें आयोडीन की आवश्यकता है, तो कितने? तो 280 माइक्रॉन। नेक्स्ट पे आते हैं।
यहाँ पे कुछ हाँ वही दूध पिलाने वाली जो माता है, उन्हें दो सौ अस्सी माइक्रॉन आयोडीन की आवश्यकता होती है। महिला हो या फिर पुरुष, उन्हें 140 यूजी आयोडीन लेना चाहिए और जो प्रेग्नेंट महिला होती हैं, उन्हें 220 माइक्रॉन आयोडीन लेना चाहिए, लेकिन दूध पिलाने वाली को 280 लेना चाहिए। नेक्स्ट पे आते हैं। अब ये हो गया सिलाई से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन। हालाँकि क्वेश्चन थोड़े धुंधले दिख रहे हैं, बट मैं पढ़ के आपको बता दूँगी। जो पाँच वर्ष के जो बेबी है, पाँच वर्ष की एक लड़की है मान लीजिए, और उसका हमें बनाना है फ्रॉक, तो फ्रॉक बनाने के लिए हमें कितने मीटर कपड़े की आवश्यकता होगी? तो जो पाँच वर्ष की लड़की है, इसका फ्रॉक बनाने के लिए हमें 1.25 मीटर कपड़े की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट है कि कटाई से पहले कपड़े पे चिन्ह लगाने के लिए हम प्रयोग करते हैं, तो किसका? कटाई से पहले हम कपड़े पे चिन्ह लगाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? तो वो हो जाएँगे मिल्टन चौक, मिल्टन चौक का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है कि रेडीमेड कपड़ों के निर्माण में जो नाप की, नाप की किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो जो रेडीमेड कपड़े होते हैं उसके निर्माण के लिए नाप के लिए चेस्ट सिस्टम, चेस्ट सिस्टम विधि का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है कि सिलाई करते समय, सिलाई करते समय अस्तर का जो कपड़ा है उसे जोड़ने के लिए हम कौन सा टाके का इस्तेमाल करते हैं? तो सिलाई करते समय अस्तर के कपड़ा जो होता है उसे जोड़ने के लिए हम हेमिंग टाका का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट है कि कपड़ा काटने के लिए जो कैंची है उसकी जो लंबाई होती है वो कितनी होती है? तो कपड़ा काटने वाली जो कैंची होती है उसकी लंबाई 20 से 25 सेंटीमीटर होती है। नेक्स्ट है कि कपड़ा सिलने से पूर्व जो ड्राफ्टिंग है इसे हम क्यों करते हैं? तो कपड़ा सिलने से पहले ड्राफ्टिंग हमें कपड़े को व्यर्थ नहीं जाता इसलिए करते हैं ताकि कपड़ा व्यर्थ ना जाए, कपड़ा वेस्ट ना हो, कपड़ा गलत काटने की संभावनाएँ ना रहें। नेक्स्ट है कि मशीन में तेल हम क्यों डालते हैं? तो मशीन में तेल हम इसलिए डालते हैं ताकि वह हल्की चले, स्मूथली चले। इस वीडियो को बनाने के लिए बहुत मेहनत करनी पड़ी है। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ Like Share Subscribe ज़रूर करें और जिस भी ग्रुप में आप पढ़ रहे हो उस ग्रुप में इस वीडियो को निश्चित ही शेयर करें, अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करें। नेक्स्ट है कि साधारण वस्त्र को सिलने के लिए मशीन में कितने नंबर की सुई लगानी चाहिए? तो जो साधारण वस्त्र है उसे सिलने के लिए मशीन में 16 नंबर की सुई लगानी चाहिए। नेक्स्ट है कि छोटे कद की स्त्री को प्रमुखता से कैसे वस्त्र पहनने चाहिए? यहाँ पूछ रहा है कि जिनकी हाइट कम है उन्हें कैसे वस्त्र पहनना चाहिए? तो उन्हें लंबी धारियों वाला वस्त्र पहनना चाहिए ताकि वो लंबी दिखने का भ्रम, लंबी दिख सके, ऐसे मतलब लगे कि वो लंबी हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परिधान का जो रंग रूप और आकार है वो खिलता है, तो कैसे खिलता है? तो वो अगर उचित तथा अच्छे अनुपात में हो तो वो खिलता है। अब हम आगे जो क्वेश्चन देख रहे हैं ये मशीन के इतिहास से रिलेटेड है। मशीन का जो निर्माण है ये कब और किसने किया था? तो मशीन का निर्माण सन 1790 ईस्वी में थॉमस शेंट ने किया था। मशीन का निर्माण 1790 ईस्वी में थॉमस शेंट ने किया था। और मशीन कितने प्रकार के होते हैं? तो दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं डोमेस्टिक मशीन और दूसरा होता है इंडस्ट्रियल मशीन। नेक्स्ट है कि घर में इस्तेमाल किए गए किए जाने वाले मशीन कौन से हैं? तो वो है डोमेस्टिक मशीन और फैक्ट्री में इस्तेमाल किए जाने वाले मशीन है वो है इंडस्ट्रियल मशीन। नेक्स्ट पे आते हैं, जो इंडस्ट्रियल मशीन है इसके कुछ प्रकार हैं, कौन कौन से? तो कटाई machine, single needle machine, double needle machine, button लगाने वाला मशीन, बटन में छेद करने वाला मशीन एवं बार टेकिंग मशीन। मशीन के पार्ट से कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला क्वेश्चन है कि स्पूल पिन किसे कहते हैं? स्पूल पिन हम किसे कहते हैं? तो जिसमें सिलाई करने के लिए धागा लगाते हैं हम उसे ही स्पूल पिन कहते हैं। और ये कुछ इस आकृति के होते हैं, आप देख रहे हैं, आप मैंने फिगर बना रखा है, इस आकृति के होते हैं। और बॉबिन ब्लाइंडर का क्या काम होता है? तो बॉबिन ब्लाइंडर बॉबिन रोल को बॉबिन, जो बॉबिन ब्लाइंडर है, वन मिनट, जो बॉबिन बॉबिन ब्लाइंडर का क्या काम होता है? तो बॉबिन रील को बॉबिन ब्लाइंडर में फंसा कर धागा भरते हैं, उसे ही बॉबिन ब्लाइंडर कहते हैं। और स्टिच रेगुलेटर, स्टिच रेगुलेटर किसे कहते हैं? तो सिलाई छोटा या बड़ा करने के काम स्टिच रेगुलेटर के द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो बॉबिन ब्लाइंडर थ्रेड गाइड है जिसे कि रील कोटी कहते हैं, ये क्या है? तो जिस रील में धागा को भरते हैं उसे ही बॉबिन ब्लाइंडर, थ्रेड गाइड या फिर रील कोटी कहते हैं। इसके तीन नाम हैं, बॉबिन ब्लाइंडर, थ्रेड गाइड एवं रील कोटी। जो थ्रेड टेंशन व्हील है वो क्या है? तो ये सिलाई करते वक्त धा, धागा एक ही मोशन में लाने का काम करता है, थ्रेड टेंशन व्हील। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है थ्रेड गाइड। थ्रेड गाइड है मशीन में स्पूल पिन के बाद धागा जहां जहां से गुजरता है उसे ही हम थ्रेड गाइड कहते हैं। नेक्स्ट है प्रेशर फुट। प्रेशर फुट किसे कहते हैं? तो कपड़ा सिलते समय प्रेशर फुट से कपड़े को दबाते हैं जिससे कपड़ा इधर उधर नहीं सरकता और सही दिशा में सिलते जाता है।
नेक्स्ट है प्रेशर वार। प्रेशर वार किसे कहते हैं? तो जिससे हम प्रेशर फुट को अटैच करते हैं उसे ही हम प्रेशर वार कहते हैं। नेक्स्ट पूछ रहा है कि pressure foot lifter, pressure foot lifter क्या है? तो जिससे हम प्रेशर फुट को कंट्रोल करते हैं अर्थात ऊपर और नीचे करते हैं उसे ही हम प्रेशर फुट लिफ्टर कहते हैं। नेक्स्ट है कि बॉबिन कवर या फिर कैप किसे कहते हैं? तो जिसमें हम बॉबिन रील डालकर सिलाई करते हैं उसे ही बॉबिन कवर या फिर कैप कहते हैं। नेक्स्ट है नीडल बार। नीडल बार जिसमें हम सिलाई सुई लगाते हैं उसे ही नीडल बार कहते हैं। और नेक्स्ट पूछ रहा है फिट डॉग। फिट डॉग क्या है? तो फिट डॉग को हम दांत भी कहते हैं और इसका काम है कपड़े को आगे पीछे करना। नेक्स्ट है नीडल प्लेट। नीडल प्लेट का क्या है? तो जहाँ से सुई अंदर जाकर बॉबिन रील से धागा बाहर लाती है उसे ही नीडल प्लेट कहते हैं। फेस प्लेट, फेस प्लेट क्या है? तो मशीन के सामने का जो प्लेट है, कवर है, कवर का काम करता है और अंदर के पार्ट को गंदगी से बचाता है, इसे ही फेस प्लेट कहते हैं। स्लाइड प्लेट क्या है? तो स्लाइड प्लेट जिसे सरका कर हम बॉबिन में मशीन लगा, बॉबिन को मशीन में लगाते हैं उसे ही हम स्लाइड प्लेट कहते हैं। अब इससे कुछ और क्वेश्चन देख लेते हैं। मशीन को कितने भागों में बांटा गया है? तो चार भागों में। सर्वप्रथम सिलाई मशीन के निर्माण का श्रेय किसे जाता है? तो सर्वप्रथम सिलाई मशीन के निर्माण का श्रेय एलियास हॉबी को जाता है। इनके इनके प्रयास को भागीरथी प्रयास के नाम से भी जाना जाता है। एलियास हॉबी के प्रयास को भागीरथी प्रयास के नाम से भी जाना जाता है। और सिलाई मशीन के ऊपर मुड़े हुए भाग को क्या कहा जाता है? तो इसे हम बाहू कहते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट है कि स्पूल पिन की विशेषता होती है। स्पूल पिन की क्या विशेषता होती है? तो ये कीलनुमा संरचना स्टील से बना हुआ पिन की तरह दिखता है। नेक्स्ट है कि पैर के जो एड़ी के समान वह धातु का बना हुआ सिलाई मशीन का जो पूंजी है उसे क्या कहते हैं? तो इसे प्रेशर फुट कहते हैं। और नेक्स्ट है कि प्रेशर फुट बार का मुख्य कार्य क्या है? तो प्रेशर फुट बार का मुख्य कार्य कपड़े को दबाकर सिलाई करना है। नेक्स्ट है कि सिलाई टाके की जो लंबाई है उसको नियंत्रित किया जाता है तो किसके द्वारा? तो टाका नियामक द्वारा या फिर थ्रेड रेगुलेटर द्वारा। अभी हमने इसके बारे में अच्छे से पढ़ा।
अब यहाँ से कुछ क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। अंतोत्तर पोषण का अर्थ है, अंतोत्तर पोषण का अर्थ क्या है? हमारा तीन टॉपिक आज कंप्लीट हुआ। अंतोत्तर पोषण का अर्थ क्या है? तो ये हो जाएंगे नासिक नली से भोजन करना अंतोत्तर पोषण है। नेक्स्ट है कि बुजुर्गों के इलाज को कहते हैं, तो जो बुजुर्गों का इलाज होता है उन्हें हम जरा चिकित्सक कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि लीवर सिरोसिस के लिए प्रस्तावित आहार है, तो लीवर सिरोसिस के लिए प्रस्तावित आहार कौन सा है? तो उन्हें हम अधिक प्रोटीन तथा कम सोडियम युक्त आहार देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं कि गर्भवती महिला के लिए ऊर्जा और प्रोटीन की अतिरिक्त आवश्यकता क्या है? तो गर्भवती महिला महिला के लिए ऊर्जा और प्रोटीन की जो अतिरिक्त आवश्यकता है वो तीन साढ़े तीन सौ ग्राम कैलोरी एंड पंद्रह ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट है कि भारतीय स्त्रियों के लिए आरडीए आरडीए भारतीय स्त्रियों के लिए आरडीए उन संदर्भ स्त्रियों पर आधारित है जिसका शारीरिक वजन पचपन पचपन के जी और लंबाई, शारीरिक वजन पचपन के जी और लंबाई एक पॉइंट सिक्सटी वन मीटर है। यहाँ पे मीटर में पूछ रहा है, लेकिन हाइट पाँच पॉइंट अगर इंच फीट में पूछे तो पाँच पॉइंट थ्री फीट हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जो मधुमेह के रोगी हैं उन्हें किस प्रकार का आहार देना चाहिए? तो जो मधुमेह के रोगी हैं उन्हें कम कैलोरी और उच्च प्रोटीन युक्त आहार देना चाहिए। चलिए अब आते हैं हम अब आयरन से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं। और ये हमारे आज के चौ, चौथा या फिर पांचवा टॉपिक है। हाँ, ये हमारा पांचवा टॉपिक है। तो आयरन, मनुष्य के शरीर में कुल कितने ग्राम लोहा पाया जाता है? तो वो पाया जाता है तीन से चार ग्राम। लोहे की अधिकांशतः मात्रा कहाँ पाई जाती है? तो लोहे की अधिकांशतः मात्रा रक्त में रक्त में हीम के रूप में पाया जाता है, जो कि साठ से सत्तर प्रतिशत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रक्त में लोहा किस प्रोटीन के साथ मिलकर यौगिक बनाता है? तो रक्त में लोहा ग्लोबिन नामक प्रोटीन के साथ मिलकर यौगिक बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक ग्राम हीमोग्लोबिन बनाने के लिए लोहे की कितनी मात्रा की आवश्यकता होती है? तो जो एक ग्राम हीमोग्लोबिन है इसे बनाने के लिए लोहे की कितने ग्राम हीमोग्लोबिन की आवश्यकता होती है? तो वो होती है तीन से चार, तीन से चार एम जी। एक ग्राम हीमोग्लोबिन बनाने के लिए तीन से चार एम जी लोहे की आवश्यकता होती है।
नेक्स्ट पे आते हैं कि फेफड़े से ऊतकों तक O2 मतलब कि ऑक्सीजन तथा ऊतकों से फेफड़े तक CO2 का परिवहन कौन करता है? तो फेफड़े से ऊतकों तक ऑक्सीजन तथा ऊतकों से फेफड़े तक कार्बन डाइऑक्साइड का परिवहन हीमो।